नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आपके साथ जायसवाल सर, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। लेकिन कहीं ना कहीं शिक्षा प्रकाश के साथ थोड़ा सा धीमी होती जा रही है, उसका रीज़न आप सभी को पता होगा। शिक्षक पात्रता परीक्षा varg 3 पेपर लीक की जांच रिपोर्ट की जानकारी डॉक्टर आनंद राय जी द्वारा आरटी के आरटीआई के तहत मांगी गई थी, लेकिन ये जानकारी एमएपीआईटी और पीबी बोर्ड द्वारा पीबी बोर्ड व्यापम ने देने से मना कर दिया है। और ये मना करने का कारण क्या है आप सभी लोग जान गए होंगे, इसी पर चर्चा करेंगे। और जांच में इतना विलंब क्यों किया जा रहा है, रिजल्ट कहे गई पीबी के द्वारा और एमएपीआईटी के द्वारा कहा गया है रिजल्ट जो जांच है, जांच रिपोर्ट है वह पीबी को सौंप दी गई है। लेकिन डॉक्टर आनंद राय जी द्वारा मांग की गई थी आरटीआई के तहत जो है कि एमएपीआईटी और पीबी बोर्ड को जो ये जांच रिपोर्ट आई है इसको साझा करें, शेयर करें, लेकिन पीबी बोर्ड और एमएपीआईटी ने इस जांच को देने से मना कर दिया है। mptet 2022 स्कैम की पूरी जानकारी ये देख सकते हैं, पूरा प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की बात करेंगे। डेट यहाँ पे दी गई है 10/6/2022 को स्पीड पोस्ट की तरह यहाँ से मिला है। प्रति डॉक्टर आनंद राय, ये उनका अपना एड्रेस लिखा हुआ है। इसके बाद विषय क्या है, सब्जेक्ट है सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 6(1 के अंतर्गत चाही गई जानकारी के संबंध में आवेदक दिनांक 12/5/2022 को आवेदन किया गया था। क्रमांक ये सारी चीज़ें दी गई हैं। यहाँ पे लिखा गया है कि उपरोक्त संदर्भित आवेदन द्वारा सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 6 के अंतर्गत आपके द्वारा बिंदु क्रमांक 1 से 4 में चाही जानकारी के संबंध में नियंत्रक द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार प्रकरण की जांच बोर्ड स्तर से की जा रही है। जांच प्रक्रिया अधीन है, यानी भी पूरी नहीं हुई है। जांच से संबंधित कोई भी दस्तावेज जांच पूर्ण होने से पूर्व सूचना के दृष्टिकोण से दिया जाना संभव नहीं है। यहाँ पे दिया गया है लोक सूचना अधिकारी, प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड, और यहाँ पे साइन भी बाकायदा उनके हैं। ये बात करें पेपर कब हुआ है, अप्रैल, मई, जून, लगभग 2 महीने से ज़्यादा हो गए, तीसरा महीना चल रहा है। कह सकते हैं कि यहाँ पर अगर देखा जाए 70-75 दिन लगभग हो रहे हैं। अब इतने दिनों में रिजल्ट नहीं आ रहा है तो पीबी का यही हाल हो रहा है। मध्य प्रदेश में कारण क्या है, पिछले 4 सालों से भर्तियां क्यों नहीं आ रही? भर्तियां होती हैं, देखिए नोटिफिकेशन आता है, एक साल नोटिफिकेशन में लगेगा, दूसरा साल उस पर फॉर्म अप्लाई में लगेगा, तीसरा साल उस पर क्या लगता है, फॉर्म अप्लाई के साथ एग्जाम के लिए, पेपर के लिए लगता है। कभी-कभी चौथे साल क्या लगता है, रिजल्ट के लिए, रिजल्ट एक साल अटका रहेगा। पाँचवें साल फिर रिजल्ट आएगा तो फिर नियुक्तिकरण एक साल चलती है, जैसे आप वर्ग 1 और 2 का देख लीजिए। तो ये सारी चीज़ें हैं कहीं ना कहीं जब क्लियर होगी, क्योंकि आप देखिए राजस्थान में देखें, अदर में देख सकते हैं, राजस्थान में दोबारा जो वैकेंसी आई गई, वहाँ पे जो पेपर लीक राजस्थान पर भी हुआ है तो वहाँ पर भी उस पेपर को कैंसिल किया गया, एग्जाम को फिर से रिटर्न ले रहा है। और जो फॉर्म फीस है वो सारी माफ़ की गई, ये भी है। जो जिसने पहले फार्म भरा था उनकी फॉर्म फीस माफ़ की गई है, जो नए फार्म भर रहे हैं उनके भी फॉर्म फीस लग रही है। अब ये देखते हैं, और लगातार मांग की जा रही इक्यावन हज़ार वैकेंसी के लिए mptet में, मध्य प्रदेश में, तो इनका भी अभी इक्यावन हज़ार की भर्ती लगातार मांग की जा रही है। इसमें भी अभी देखा जाए तो कहीं कहीं सुनवाई कुछ नहीं आ रही है, ना कोई मंत्री आ रहे हैं, ना कोई ठीक है मुख्यमंत्री आ रहे हैं, ना ही पीवी बोर्ड इसके सामने आ रहा है कि कितनी क्या है। और लगातार मांग की जा रही है क्योंकि पिछले दस सालों से वैकेंसी नहीं है, इक्यावन हज़ार पोस्ट की लगातार मांग की जा रही है, तो इस पर अभी कोई सुनवाई नहीं है। देखते हैं क्या होगा। और एक सभी एक साथ जुट हो जाइए, क्योंकि जब मुट्ठी हमारी खुली हुई होती है तो हमें कमज़ोर समझा जाता है, लेकिन जब ये मुट्ठी बंद हो जाती है ताकत बन जाता है। तो सभी आप लोग अपनी अपनी मुट्ठी बंद कीजिए, एक ताकत बनिए, ठीक है, और लड़ाई लड़ते रहिए, क्योंकि हमारी लड़ाई है, आपकी लड़ाई है, शिक्षा के हित में लड़ाई है, मध्य प्रदेश की शिक्षा के हित में लड़ाई है। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। जल्दी क्लास पर मिलते हैं, जैसे कोई नोटिफिकेशन आता है हम आपके साथ मिलते हैं। धन्यवाद सभी का।